हंस और बातूनी कछुए की कहानी। एक जंगल के बीचों बीच एक तालाब था, जहाँ जंगल के जानवर आकर अपनी प्यास बुझाया करते थे। उस तालाब में संकट और विकट नाम के दो हंस रहते थे तथा उसी तालाब में एक कछुआ भी रहता था। कछुआ फालतू की बातें बहुत करता था, इसलिए सभी जानवरों ने उसका नाम बातूनी कछुआ रखा हुआ था। कछुए का बहुत दिनों तक साथ रहने के कारण दोनों हंसों से बड़ी अच्छी दोस्ती हो गई थी। दोनों हंस भी हमेशा उसका भला चाहते थे। हंस उस कछुए को हमेशा दूर देशों, वनों और पहाड़ों की कहानियां सुनाया करते थे, क्योंकि ये लंबी लंबी यात्राएं किया करते थे। जब सारे जीव इकट्ठा होते थे तो वे घंटों बातें किया करते थे।
<laughs> कैसे हो बातूनी कछुआ भाई, हाल चाल ठीक है ना?
अरे हाँ मेढक भैया, बहुत अच्छे हैं और जिंदगी मजे में कट रही है। लेकिन अपनी बताओ, तुम कैसे हो?
मेरी भी ठीक है। जब तक हमारे सरोवर में भरपूर पानी है, हाल चाल तो ठीक ही रहेगा ना।
अरे मित्र संकट और विकट, तुम दोनों के तो बहुत ही सुंदर सुंदर पंख हैं। अपने पंखों की सहायता से दोनों खूब ऊंची ऊंची उड़ान भरते हो।
हाँ मित्र कछुआ, क्यों नहीं, पंख होने का कुछ तो फायदा है।
अच्छा मित्र, ये तो बताओ कि आसमान में उड़ने पर धरती कैसी दिखती है?
मित्र बातूनी कछुआ, आसमान से देखने पर धरती बहुत ही सुंदर दिखती है।
अरे मित्र, काश मैं भी तुम लोगों की तरह उड़ता तो पूरे संसार को ऊपर से देख पाता।
<laughs> अरे बातूनी कछुआ, तू तो दिन में भी बहुत सपने देखता है।
क्या सपने देखना बुरी बात है?
नहीं भाई बातूनी कछुआ, सपने देखने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन मित्र सपना कैसे पूरा हो इस पर भी तो विचार करना चाहिए। और मित्र बातूनी कछुए, हम भी तो यही सोचते हैं कि काश हमारी पीठ भी तुम्हारी तरह मजबूत होते तो हमें कुछ भी ना होता, चाहे कोई हम पे कैसा भी वार कर देता।
हाँ हाँ, सही कहा मित्र, हम दोनों में कुछ ना कुछ अजूबा तो है, लेकिन ऊपर वाले ने हमें कुछ ना कुछ सोच कर ही बनाया होगा।
हाँ मित्र बातूनी कछुआ, ये तो सही बात है। हमें जो शरीर मिला है उसी में संतुष्ट रहना चाहिए।
हाँ हाँ सही कहा, हमें जो रूप मिला है दोस्त वही अच्छा है।
<laughs> एकदम सही कहा मेढक भाई ने।
हाँ हाँ, एकदम सही बात है।
एक बार की बात है, गर्मी के मौसम में तालाब का पानी धीरे धीरे सूखने लगा। जंगल के अन्य जानवर भी पानी की तलाश में दूसरे जगह जाने लगे। यह देखकर हंसों ने कछुए से कहा,
दोस्त बातूनी कछुआ, अब हम लोगों के बिछड़ने का समय आ गया है। जल्द ही हम लोग दूसरे एक बड़े सरोवर में चले जाएँगे जो यहाँ से बीस कोस दूर है। वहाँ खाने पीने की कोई कमी नहीं है, क्योंकि वहाँ का सरोवर कभी नहीं सूखता है।
ऐसा क्यों कह रहे हो दोस्त? तुम अपने मित्र को छोड़कर चले जाओगे? मैं तुम्हारे बिना कैसे रहूँगा? मुझे तो तुम्हारे साथ बातें करना अच्छा लगता है। अब मेरा क्या होगा?
अब क्या कर सकते हैं मित्र कछुआ, इस तालाब का पानी तो लगातार कम हो रहा है और हो सकता है कि यह बहुत जल्दी सूख भी जाए। और जब ये तालाब सूख जाएगा तो भोजन कैसे मिलेगा?
इस पर कछुए ने कहा,
मित्र, मुझे तो अब यहाँ डर लगने लगा है, लेकिन मैं यह तालाब छोड़कर कैसे जा सकता हूँ? यहाँ आसपास कोई अन्य सरोवर भी तो नहीं है, और मैं तो उड़ना भी नहीं जानता। कुछ ऐसा उपाय सोचो दोस्त, जिससे मैं भी दूसरे बड़े सरोवर में पहुँच जाऊँ। अरे सोचो ना, अरे सोचो सोचो सोचो।
अरे बस बस बस, हमें सोचने दो। देखो, हम तुम्हारी मदद करना चाहते हैं, लेकिन तुम ही बताओ कैसे करें, क्योंकि दूसरे सरोवर में पहुँचने पर तुम बच तो जाओगे, किंतु यहाँ से वहाँ काफी दूर तक भूमि पर चलना पड़ेगा। उस समय कैसे बचोगे? तब तक तो तुम वैसे ही मारे जाओगे।
अरे मित्र, मुझे एक उपाय सूझ रहा है जिससे मैं भी तुम्हारे साथ चल सकता हूँ।
कौन सा उपाय बताओ तो जरा हम भी सुने।
देखो, ध्यान से सुनो। तुम दोनों एक मजबूत सी लकड़ी के दोनों छोरों को अपनी अपनी चोंच में कसकर पकड़ लेना, और मैं उस लकड़ी के बीच में अपने मुँह से पकड़कर लटक जाऊँगा। फिर तुम दोनों की सहायता से आनंद पूर्वक यहाँ से निकल ही जाऊँगा, समझे? <laughs>
दोनों हंस अपने दोस्त का भला चाहते थे। उन्होंने अपने दोस्त की मदद करने के लिए खूब सोचा और कहा,
उपाय तो ठीक है बातूनी दोस्त, किंतु समझदार उपाय सोचने से पहले विनाश से बचने का मार्ग भी भली भांति सोचते हैं।
हाँ हाँ, उपाय सोचते समय उसके दुष्परिणामों पर भी विचार कर लेना अच्छा होता है। दोस्त, तुम तो बहुत बातूनी हो और हर बात का जवाब देना चाहते हो। जिस समय हम तुम्हें आकाश मार्ग से ले चलेंगे तो नीचे से लोग तुम्हें अवश्य देखेंगे और आश्चर्य करेंगे। कुछ लोग तो खिल्ली भी उड़ाएँगे। ऐसे समय में भी यदि तुम शांत भाव से उनकी बातें सुनते रहे तो ठीक है, परंतु अगर तुमने उनमें से किसी की बात का भी उत्तर देने का प्रयास किया तो यह तुम्हारे लिए बहुत घातक होगा। इसलिए बेहतर है कि तुम यहीं रहो।
यह सुनकर कछुआ बोला,
क्या तुम दोनों ने मुझे इतना मूर्ख समझ लिया है कि मैं उन लोगों की बातों में आकर यूँ ही अपने प्राण गंवा दूँगा? कोई कुछ भी क्यों ना कहता रहे, मैं तो ज़ुबान खोलने वाला नहीं, और जब मैं अपनी ज़ुबान ही नहीं खोलूँगा तो गिरने का तो कोई प्रश्न ही पैदा नहीं होता।
हंसों ने उसे इस प्रकार आश्वस्त देखा तो उसे ले जाने के लिए तैयार हो गए। संकट हंस पास की झाड़ियों में जाता है और थोड़ी ही देर में एक सूखी डाली लाता है। तब विकट हंस ने कहा,
दोस्त बातूनी, इस लकड़ी को तुम अपने मुँह से उसे बीच में से पकड़ लेना और लकड़ी का एक एक सिरा हम दोनों पकड़कर तुम्हें यहाँ से दूर उस बड़े सरोवर में ले जाएँगे। ठीक है, लेकिन मैं फिर चेतावनी देता हूँ, तुम रास्ते में कुछ भी नहीं बोलोगे। जब हम बड़े सरोवर पर पहुँच जाएँगे तभी तुम्हें जो बोलना है बोल सकते हो।
हाँ हाँ दोस्त, मुझ पर भरोसा करो, तुमने जैसा कहा है वैसा ही करूँगा।
इसके बाद दोनों हंस कछुए को लेकर उड़ चले। पलक झपकते ही वे हवा से बातें करने लगे। कछुए के लिए तो यह जैसे किसी स्वप्न के समान था। अपनी पूरी ज़िंदगी में उसने अपने तालाब से बाहर कुछ भी नहीं देखा था। कुछ देर बाद वे किसी गाँव के ऊपर से उड़ रहे थे तो बच्चे तालियाँ बजाने लगे। गाँव वालों ने ऐसा पहली बार देखा था। सभी आश्चर्य से उन्हें देख रहे थे। किसी ने कभी भी कछुए को इस तरह आसमान में उड़ते नहीं देखा था। वे तरह-तरह की बातें करने लगे।
अरे अरे ये देखो, उड़ने वाला कछुआ।
उड़ने वाला कछुआ? क्या कछुआ उड़ता भी है?
अरे ऐसा कछुआ तो पहले कभी देखा ही नहीं था।
तुम भी देखो, तुम भी देखो।
जब कछुआ और हंस आसमान से गुजर रहे थे, तब लोगों की बातों को सुनकर कछुए को काफी गुस्सा आ रहा था। किसी प्रकार एक गांव तो निकल गया। जब दूसरे गांव में भी उसी प्रकार की बातें होने लगी तो कछुए का धीरज जवाब दे गया।
अरे देखो देखो, उड़ने वाला कछुआ।
ऐसा कछुआ तो कभी पहले देखा ही नहीं था। ये कैसा कछुआ है जो उड़ रहा है?
गांव वालों के ताने सुन सुनकर उसे क्रोध आने लगा था। उससे रहा नहीं गया और गुस्से में जैसे ही उसने बोलने के लिए अपना मुंह खोला, उसके मुंह से लकड़ी छूट गई और वो नीचे गिरने लगा।
अरे नीचे क्या हो रहा है? आ!
ऊंचाई से नीचे एक बड़े पत्थर पर गिरने की वजह से बातूनी कछुए की मृत्यु हो गई।
ये क्या हो गया दोस्त? आखिर तुमने मेरी बात नहीं मानी। मेरे लाख समझाने पर भी तुमने अपना मुंह बंद नहीं रखा और फिर वही गलती की।
ठीक ही कहा गया है कि हमें बिना वजह और बिना मतलब के कुछ भी नहीं बोलना चाहिए। हमेशा उचित समय आने पर ही बोलना चाहिए। ऐसा नहीं करने से हमारा ही नुकसान होता है, जैसा कि हमारे प्रिय मित्र बातूनी कछुए का हुआ।
काश मित्र कछुआ ने हमारी बात मानी होती और ऐसी मूर्खता न करता तो अभी हमारे साथ होता।
कम से कम सच्चे मित्रों की सलाह को तो अवश्य ही माननी चाहिए। लेकिन अब कर ही क्या सकते हैं।
और दोनों हंस दुखी होकर अफसोस करते हुए वहां से दूसरे सरोवर चले गए।
हैलो दोस्तों, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। स्टोरी को लाइक और शेयर करें और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.